Hello friend, welcome back to my channel. चलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी कि जो हमारा सिंपल सूट होता है उसकी Cutting और stitching step-by-step, ठीक है। और अगर आप लोग बिगनर्स हैं तो ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहेगी। तो चलिए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये देखिए, ये मेरे पास ऑल ओवर सूट है और ये देखिए यहाँ पर इस तरह से इस पर 4 बटन लगे हुए हैं। ये हमारे गले के ऊपर वर्क आएगा और साइड में ये हमारा धागे से इसमें काम किया हुआ है। और ये जो है ये इसकी बॉटम है। बॉटम के ऊपर इस तरह से ये बेल बनी हुई है, देखिए कुछ धागे से, और फुल सूट में इस तरह से धागे का वर्क किया हुआ है, ये देखिए, ठीक है। जिग जैग वाली इसमें सिलाई लगाई हुई है। तो चलिए उसके लिए हम अपने कपड़े को सीधा कर लेते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये मैंने इसकी लंबाई ले ली है। हमें जितना तैयार रखना है अपना कमीज़, उससे हम ऊपर की तरफ हाफ इंच रखेंगे ज़्यादा। तो ये देखिए, जैसे ही हमें जितनी हमें लंबाई चाहिए उससे हाफ इंच हमें ऊपर की तरफ रखना होता है, क्योंकि मैं ये 41 इंच का तैयार रखूँगी। तो मैंने इसमें हाफ इंच अलग से ऊपर की तरफ एक्स्ट्रा ले लिया है। और नीचे की तरफ ये देखिए फोल्ड करने के लिए मेरे पास यहाँ पर है, तो नीचे हम जो एक्स्ट्रा कपड़ा रखेंगे फोल्ड करते हैं वो हम 2 या 2.5 इंच रख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें ये एक्स्ट्रा कपड़ा है तो मुझे लेने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने इसकी लंबाई यहाँ से शुरू की थी और 41 तक मैंने इसकी लंबाई ले ली है। अब जहाँ मैंने निशान लगाया है वहाँ से मैं इस कपड़े को कट कर दूँगी और अपने कमीज़ के कपड़े को बाहर निकाल लेंगे हम। इसके बाद ये देखिए, जहाँ हमारा बीच सेंटर था इस तरह से इस कढ़ाई का, तो हमने इस वर्क का हमने बीच सेंटर लिया है और अपने कपड़े को इस तरफ से फोल्ड कर लिया है। और जो बंद वाला हिस्सा है वो मैंने अपनी तरफ रखा है और खुला वाला हिस्सा मैंने दूसरी तरफ रखा है इस तरह से, ठीक है। अब जो साइड में हमारा ये एक्स्ट्रा कपड़ा है पहले हम इसको कट करके बाहर निकाल देंगे। उसके बाद में हम जो हमारा फ्रंट पार्ट है उसकी Cutting करेंगे। अब देखिए, हम यहाँ से इसका सबसे पहले हम एक लंबाई का निशान लगा लेंगे अच्छे से, यहाँ इस तरह से, ठीक है। तो ये मैंने लंबाई का निशान लगा लिया है। अब इसके बाद ये देखिए, जो हमारे कंधे बोलते हैं जिनको हम तीरा कहते हैं, वहाँ पर हम एक निशान लगाएंगे। मैं ये 5.5 इंच पर लगाऊंगी निशान इस तरह से।
और 5.5 इंच पर ही मैं नीचे की तरफ एक निशान लगा रही हूँ। और जब ऊपर से नीचे की तरफ ये वाला निशान लगाएंगे, ये हम हाफ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे। ये मैं 6 इंच के ऊपर इस तरह से निशान लगाऊंगी यहाँ, ठीक है, इस तरह से। और जो ये वाली लाइन है इसको हम सीधा कर देंगे, ठीक है। यहाँ तक होने के बाद में अब देखिए एक निशान में यहाँ से यहाँ इसके ऊपर यहाँ पर निशान लगाऊंगी मैं। अब देखिए एक निशान मैं यहाँ से लगाऊंगी, जो हमारा ये वाला निशान था 6.5 इंच के ऊपर इस तरह से, ठीक है। ये जैसे जो हम नॉर्मल लेडीज़ होती हैं उनके लिए होता है 6.5 और जो हैवी लेडी होती हैं उनके लिए हम 7 या 7.5 इंच के ऊपर ये जो हमारा कमर होता है वहाँ उसका निशान लगाते हैं, ठीक है। अब यहाँ से हम एक निशान नीचे की तरफ लगाएंगे, ये यहाँ से हम 14.5 इंच पर लगाएंगे। अब इन निशानों को हम इस तरह से सीधा कर देंगे ताकि आप सभी को अच्छे से समझ में आ जाए। और इस वाले निशान को भी हम इसी तरह से सीधा करेंगे, ठीक है। यहाँ तक हमारे निशान कंप्लीट हो चुके हैं। अब इसके बाद ये देखिए जो हमारे ऊपर जो हमारी चेस्ट होती है, ये तो ये देखिए जो मैं इसकी Cutting करने जा रही हूँ, हम इसकी चेस्ट रखेंगे, ये हमारी है इसकी 36, ठीक है। तो उसमें हम 1 इंच की लूजिंग देंगे तो हमारा ये होगा 37, ठीक है। तो 37 का हम फोर्थ हिस्सा करेंगे तो ये हमारा आएगा 9.25 इंच, ठीक है। तो ये हमने 9.25 इंच के ऊपर यहाँ पर एक निशान लगा लिया है इस तरह से, ठीक है। 9.25 के ऊपर मैंने ये लगाया। अब इसके बाद ये देखिए अब हम लगाएंगे कमर का निशान, ठीक है। तो कमर है हमारी 32 इंच यानी कि 32 इंच, ठीक है। तो 32 का हम फोर्थ हिस्सा करेंगे तो आएगा हमारा 8 इंच। अब इसके बाद हमारी हिप, हम इसके बाद में हिप का निशान लगाएंगे। हिप है हमारी 20, तो 20 का हम हाफ करेंगे तो ये आएगा हमारा 10 इंच, ठीक है। जैसे ये हमारे 40 का हमें 4 हिस्सा करना है तो हमारा आएगा 10, ठीक है, इस तरह से। तो मैंने ये 10 के ऊपर यहाँ पर एक निशान लगा लिया है इस तरह से, ठीक है। यहाँ तक निशान लगाने के बाद में अब ये देखिए एक निशान हम यहाँ जो हमारी चेस्ट होती है इस वाले निशान से यहाँ हमें 2.5 इंच नीचे की तरफ एक निशान हम और लगाएंगे और इसे भी हम इसी तरह से सीधा करेंगे, ठीक है, इस तरह से। और ये हमने ऊपर की तरफ लूजिंग रखी है इसमें। और ये हम यहाँ पर जो हमने साइज़ में स्कल है वैसे का वैसा हम यहाँ निशान लगाएंगे। तो ये हमने 9 इंच के ऊपर इस तरह से लगा लिया है, ठीक है। और यहाँ से हम 6 इंच है इसका हमारा, हम इसका हाफ करेंगे 3 इंच के ऊपर इस तरह से। और अब हम यहाँ पर गोलाई रखेंगे, ठीक है, इस तरह से। यहाँ पर हमने ये गोलाई ली है इसकी आर्म होल की, ठीक है। यहाँ से अब हम इन निशानों को इस तरह से मिलाएंगे। कमर वाले निशान को हम चेस्ट वाले निशान से इस तरह से मिला लेंगे और जो कमर का है हमारा इसको हम हिप के साथ में इस तरह से मिलाएंगे। हमने इनको आपस में मिला लिया है। अब इसके बाद ये हम एक्स्ट्रा मार्जिन देंगे इसमें 2.5-2.5 इंच का, या आप 2 इंच का, आप जितना चाहे उतना आप रख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक हमने निशान लगा लिए हैं। अब हम इन्हें भी इसी तरह से मिला लेंगे, ठीक है। तो हमने ये इनको आपस में इस तरह से मिला लिया है। अब ये देखिए यहाँ से हमने किया हमारा है 2.75 इंच, ठीक है। तो हम नीचे बॉटम की तरफ पर भी हम 2.75 इंच के ऊपर हम इस तरह से निशान लगाएंगे यहाँ पर। और एक निशान जो हमारा ये था 10 इंच, एक निशान हम यहाँ लगाएंगे। और अब इन दोनों निशानों को भी हम इसी तरह से आपस में मिला लेंगे और इस वाले निशान को भी हम इसी तरह से सीधा करेंगे।
ठीक है। तो यहाँ तक हमारी मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब एक जो ख़ास बात है वो मैं आपको बताऊंगी इसमें, ठीक है। ये देखिए, ये जो हमारा चेस्ट वाला निशान होता है, ये इसकी सिलाई हमें यहाँ इस तरह से सीधी नहीं लगानी है बिल्कुल भी। यहाँ से हमें हल्की ही राउंड शेप देंगे हम इस तरह से, ठीक है, ताकि जो हमारी फिटिंग है वो अच्छे से सेट हो, ठीक है। यहाँ से हम गोलाई रखेंगे हाफ इंच की, ठीक है। यहाँ से गोलाई रखेंगे, हमें ये बिल्कुल सीधी सिलाई नहीं लगानी है, ठीक है। अब जहाँ मैंने इसके ऊपर ही निशान लगाए हैं, अब मैं वहाँ से इसकी Cutting कर लेती हूँ। ये हमारे जो हमारा फ्रंट पार्ट है उसकी Cutting हो चुकी है। अब हम बैक पार्ट की Cutting करेंगे, तो उसके लिए जो हमारा कपड़ा है उसको हम सीधा कर लेंगे। ये हमने बैक पार्ट के लिए अपने फैब्रिक की Cutting की है। जितनी हमारी लंबाई थी उसमें हमने बैक में हमें फोल्ड करना है, तो मैंने उसमें 3 इंच एक्स्ट्रा लिया है और कपड़े को कट कर लिया, ठीक है। अब जैसे हमारा जो हिप साइज़ था उसके अकॉर्डिंग लिया हमें, तो हम यहाँ से 12.5 इंच के ऊपर एक इस तरह से निशान लगाएंगे खुली वाली तरफ से, ठीक है। और 12.5 इंच पर ही मैं एक नीचे की तरफ निशान लगा लेती हूँ और इनको हम इस तरह से बीच में से फोल्ड करके इस तरह से रखेंगे, ठीक है। और जो हमारा बाकी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसमें हम अपनी स्लीव्स कट कर लेंगे, या हमारे सलवार के पल्ले होते हैं वो हो जाएंगे, ठीक है। तो उस एक्स्ट्रा कपड़े को हम बाहर निकाल देंगे। तो ये हमारा बैक पार्ट का फैब्रिक है। अब इस पार्ट के ऊपर हम बिल्कुल सीधा करके जो हमारा फ्रंट पार्ट था उसको हम इस तरह से इसके ऊपर रखेंगे, इस तरह से। और अब हम इसकी भी इसी तरह से Cutting कर लेंगे।
ये हमारे दोनों पार्ट्स की Cutting हो चुकी है। अब हम बैक पार्ट को अलग कर देंगे और जो हमारा आगे का फ्रंट पार्ट है उसके हम आर्म होल की यहाँ से हम छटाई करेंगे, ठीक है। तो जहाँ हमने हाफ इंच का निशान लगाया था वहाँ से हम हाफ इंच अंदर की तरफ करेंगे, जो हमने इन दोनों का हाफ किया था, और वहाँ से इस तरह से हम गोलाई में निशान Cutting करेंगे इसकी, ठीक है, इस तरह से। तो चलिए अब हम इसकी स्लीव्स की Cutting करते हैं। अब हम इसकी स्लीव्स कट करेंगे। तो ये मैंने 4 फोल्ड कर लिया है जो हमारा बाकी का फैब्रिक था उसमें से, इस तरह से, ठीक है। सबसे पहले हम लंबाई लेंगे, तो लंबाई मैं इसकी तैयार रखूँगी 15 इंच, ठीक है। तो हम एक निशान यहाँ लगा लेते हैं 15 इंच के ऊपर, और हम 2 इंच नीचे की तरफ एक्स्ट्रा फोल्ड करेंगे और हाफ इंच हमें ऊपर की तरफ चाहिए, तो हम इसमें 2.5 इंच ऐड कर लेंगे। अगर आपके पास फैब्रिक कम है तो आप 2 इंच में भी अच्छे से इसको फोल्ड कर सकते हैं। हम नीचे की तरफ 1.5 इंच लेंगे, हाफ इंच ऊपर की तरफ, ठीक है। तो चलिए मैं इसमें आपको इसी तरीके से बताती हूँ। मैंने इसमें 2 इंच एक्स्ट्रा लिया है, ठीक है। अब मैं इन दोनों निशानों को इस तरह से सीधा कर दूंगी, एक सीधी लाइन लगा लेंगे हम इस तरह से, ठीक है। और सबसे पहले हम इसकी यहाँ से Cutting कर लेंगे। अब ये देखिए यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब ऊपर की तरफ एक हम सीधी लाइन यहाँ पर लगा लेते हैं। अगर हमारा फैब्रिक ऊंचा नीचा हो तो उसे हम बराबर करके निकाल लेंगे, ठीक है। ऊपर से हम एक 3 इंच के ऊपर इस तरह से निशान लगाएंगे और इस तरह से इसे भी हम सीधा करेंगे, ठीक है। यहाँ तक सीधा करने के बाद में अब यहाँ से मैं एक 5 इंच के ऊपर यहाँ एक निशान लगा लेती हूँ इस तरह से, ठीक है। और जो हमारा ये वाला निशान है ये हमारे स्लीव्स का, जैसे हम बाद में अटैच करेंगे तो ये हमारा 8.5 यहाँ पर आएगा और मोहल का इस तरह से, ठीक है। तो अब हम यहाँ से इसको इस तरह से शेप देंगे। अब इसके बाद ये देखिए यहाँ नीचे जहाँ हमारी मोहरी होती है उसका साइज़ होता है ये नीचे की तरफ, ठीक है। तो मैं इसमें रखूँगी 5 इंच, एक निशान हम यहाँ लगाएंगे और एक निशान हम यहाँ, ठीक है। ये मैंने 5 इंच के ऊपर लगा लिया है। अब 2 इंच मैं इसमें एक्स्ट्रा रखूँगी इस तरह से, ओके। और 2 इंच ही हम यहाँ ऊपर की तरफ इस तरह से मार्जिन रखेंगे इसका। अब हम इन निशानों को इस तरह से सीधा कर देंगे इस तरह से, ठीक है। अब ये देखिए, अब हम इसकी Cutting करेंगे इस तरह से। अब जो हमने 2 इंच के ऊपर एक्स्ट्रा मार्जिन रखा था वहाँ से अब हम इसकी Cutting करेंगे और जो हमारे अंदर वाला निशान है यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे बाद में, ठीक है। तो ये हमारी दोनों स्लीव्स की Cutting हो चुकी है। तो ये हमारी कुर्ती की Cutting हो चुकी है, ठीक है। ये इसका आगे का और ये बैक पार्ट, ये इसके दोनों पार्ट्स और ये इसकी स्लीव्स, ठीक है। तो चलिए अब हम इसकी स्टिचिंग शुरू करते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स ये देखिए, अब हम इसकी स्टिचिंग शुरू करेंगे, ठीक है। तो स्टिचिंग शुरू करने के बाद ये देखिए, सबसे पहले हम इसका आगे और पीछे का हम दोनों गले बनाएंगे, ठीक है। तो पीछे का गला मैं इस तरह से पट्टी से बना रही हूँ। तो चलिए मैं इसके दोनों गले बना लेती हूँ, उसके बाद में मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से मैंने इसके आगे और पीछे का गला दोनों बनाकर रेडी किए हैं, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये आगे का फ्रंट गला और इसका बैक गला, मैंने दोनों गले इसके बना लिए हैं इस तरह से। तो ये हमारा बैक गला है, ठीक है। अब हम इनको आपस में ज्वाइंट करेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने इसके ऊपर के मुंडे इस तरह से आपस में ज्वाइंट कर लिए हैं, ठीक है। मैंने ये गुम सिलाई लगाई है इस तरह से, ये बाहर की तरफ दिखाई नहीं देता बिल्कुल भी। और फ्रेंड्स मैंने जो ये आगे का गला है ये मैंने बुकरम से नहीं बनाया है, ये मैंने कपड़े से ही गोल गला बनाया है। और अगर आपको ये गोल गला देखना हो तो आप मेरे चैनल पे जाके आप इसकी फुल वीडियोस देख सकते हैं। अब इसके बाद हम अपनी फिटिंग की सिलाई लगाएंगे।
ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने दोनों तरफ से अपनी फिटिंग की सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद में हमारे जो साइड में हमारे जो यहाँ हिप होती है, जहाँ पर हमारी सिलाई ख़त्म होती है, वहाँ पर हम आई लॉक बनाएंगे, ठीक है। तो वो हम कपड़े की पट्टी से बनाएंगे। दोनों तरफ से आई लॉक बनाने के बाद में अब इसके बाद हम नीचे से फोल्ड करेंगे इसको। जितना हमें फोल्ड करना है उसको हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर से हम मोटी सिलाई लगाएंगे और बाद में हम तुरपाई करने के बाद में इसको मोटी सिलाई को हम निकाल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं मोटी सिलाई लगा लेती हूँ। अपनी दोनों तरफ नीचे की तरफ आगे और पीछे से फोल्ड करने के बाद में अब हम साइड में इसे साफ फोल्ड करेंगे। ये देखिए ऐसे कैसे हम इस साइड भी इसी तरह से फोल्ड करके और इस सिलाई को हम यहाँ दूसरे आगे वाले पार्ट्स के ऊपर इसी तरह से ले आएंगे, इस तरह से। और अब हम इसको इस तरफ घुमा लेंगे और अब हम आगे इसी तरह से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। हाँ तो फ्रेंड्स, हमारे कमीज़ की स्टिचिंग हो चुकी है। अब हम इसमें स्लीव्स जोड़ेंगे, ओनली स्लीव्स बाकी हैं। तो सबसे पहले हम आगे से फोल्ड कर लेते हैं अपनी स्लीव्स को और उसके ऊपर हम मोटी सिलाई लगाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसकी स्लीव्स जोड़ रही हूँ, ठीक है। मैं पहले फुल सूट की स्टिचिंग करती हूँ और जो इसकी स्लीव्स हैं उनको बाद में ज्वाइंट करती हूँ, ठीक है। आज मैंने जो आप सभी को इस कुर्ते की Cutting बताई है और स्टिचिंग बहुत ही इजी तरीका है, इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको कुछ भी समझ में ना आए तो आप कमेंट में आप कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं, उसमें मैं आप सभी के हर कोई डाउट्स क्लियर कर दूँगी, ठीक है। और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैंने ये दोनों स्लीव्स को जोड़ लिया है। स्लीव्स को जोड़ने के बाद में ये जो हम इस तरह से अंदर की तरफ एक ये इस तरह इसके ऊपर हम चटपटन लगाते हैं, इस तरह से हमने ये एक पट्टी बनाई है। इसको मैं कंधे के ऊपर इस तरह ज्वाइंट कर रही हूँ।
तो फ्रेंड्स फाइनली हमारे कुर्ते की स्टिचिंग हो चुकी है। चलिए मैं आपको एक बार सीधा करके दिखाती हूँ कि सिलाई करने के बाद में कितना अच्छा लुक आया है इसका। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे कुर्ते की स्टिचिंग हो चुकी है और ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ में इसकी स्टिचिंग हो चुकी है हमारी। और ये इसकी बॉटम है, ठीक है। तो आज की हमारी वीडियो यहीं तक थी, ठीक है। फिर आपके लिए मैं आगे एक और नई वीडियोज़ ऐसे ही बनाती रहूँगी। और अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.